तो आज हम इस वीडियो में बात करने बाले हैं जो यूटुब के अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन होता है वो क्यूं होता है और आपको क्यूं करना चाहिए और आप इससे कैसे कर सकते हो उसके बारे में भी वताने वाला हूं तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं सब्सक्राइब यूटुब के अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन को सिर्फ 6 महिने के अंदर अंदर ही कमपल्सरी करा गया है लेकिन इसते पहले भी गूगल के अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन हुआ करता था आप अपने यूटुब चैनल के बाबजुद भी आप अपन नहीं तूस्ट यह एक चैनल जो है आपके मेल आइडी जो है वह ज्यादा सीक्योट रहें रहने की मतलब यह कि अगर कुई आपके mail id और password भी जान लेता है तो उसको और एक step करना पड़ेगा जब वो आपके mail id के through login होना की कुछिस करता है तो two step verification इसलिए है कि अगर कोई spam बगरा करता है कोई fraud hacker बगरा होता है जो कि simply आपके mail id और password पता करके आपके channel या फिर आपके gmail id को access करने की कोचिस करता है तो आपके phone या फिर अपने device में के अंदर एक code आता है yes और no भी पूछता है आप चाहते हो तो OTP मंगाना phone number में OTP SMS पास सकते हो नहीं तो आपके phone के display पर आपके gmail id login होके हो रहा है तो वहाँ पर आपको एक option मिलता है क्या आपने अभी login किये हैं तो यहाँ पर आपको yes की option च पर बद हो चाता है तो इसके बज़े से ही YouTube ने इसको compulsory कर दिया है कि अगर आपके channel में कोई दूसरा party आकर घोसना चाहे तो आपको पताता चले कि कोई और आपके channel के अंदर घोसना चाहता है और access करना चाहता है तो इसलिए ही two step verification है तो two step verification कैसे करते हैं मैंने पहले भी ब आएगा तो वीडियो को लाइक और दूसरों के साथ share करना मत भूलिए एससे content और भी आते रहेंगे तो बीपल आदक टेक को सब्सक्राइब करना मत भूलिए मिलते हैं मेरे next वीडियो में still then keep signing keep growing and keep watching बीपल आदक टेक थेंक यू हुआ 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 है